बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की, बोलो श्री सतगुरु महाराज की। श्री महामत कहे ए साथ जी, सुनियो चित दे तुम, अब आरोगन के वखत का हुआ है हुक्म, हुआ है हुक्म। राजभोग अब कहूँ आरोगन की, उठत समय झिलन। प्राणधार सुंदर साथ जी, अभी हम अष्टप्रहर की लीला का वर्णन सुन रहे हैं, जिसमें कल की चर्चा में हमने पहले प्रहर अर्थात छः से नौ बजे के बीच में कौन सी दिनचर्या होती थी, सुंदर साथ किस भाव से श्री जी को रिझाते थे, इसी तरह से दूसरे प्रहर अर्थात नौ से बारह बजे के बीच में कैसे लीला होती थी, इस प्रकार श्री जी चर्चा करके सुंदर साथ को आनंद देते थे, उसका वर्णन सुना। अब आगे महामती श्री लालदास जी राजभोग के विषय में बता रहे हैं कि चर्चा करते करते श्री जी के भोजन का समय होता है। अभी चर्चा चल ही रही है, कोई सुंदर साथ ऐसा नहीं है जो श्री जी की चर्चा के बीच में बोलने की या बात करने की हिम्मत रखता हो। लेकिन अब क्योंकि समय की मर्यादा का भी कई बार ध्यान रखना होता है, तो सुंदर साथ जैसे ही भोजन की तैयारी कर लेते हैं तो भोजन से लगभग दो घड़ी पहले ही, दो घड़ी में पैंतालीस मिनट, तो लगभग दो घड़ी पहले ही आकर के एक सुंदर साथ जिनका नाम है हनुमंत बाई, वो अर्जी करती हैं। दो घड़ी पहले इसलिए क्योंकि उन्हें पता है कि श्री जी तुरंत चर्चा तो बंद नहीं करेंगे, कैसा प्रसंग चल रहा है, कैसी परिस्थिति चल रही है पता नहीं है। और दूसरा कि यदि अभी श्री जी को बता दिया जाए कि भोजन का समय हुआ है, तब तक उधर भोजन बनने की तैयारी भी हो जाएगी। यदि श्री जी जल्दी छोड़ देते हैं, यदि प्रसंग समाप्त होने वाला है और छोड़ देते हैं, तब तो क्या होगा कि श्री जी स्नान इत्यादि से निवृत्त हो जाएंगे और उधर भोजन बनने की प्रक्रिया भी पूरी होगी। वरना भोजन बनाने के बाद बुलाने पे क्या होता है कि कई बार बुलाए जाने के बाद भी श्री जी दो घड़ी तक या उससे भी अधिक समय तक चर्चा करते रहते हैं, फिर उसके बाद स्नान इत्यादि करने पर बनाया हुआ भोजन फिर ठंडा भी हो सकता है। इसलिए सारा ध्यान रखते हुए सुंदर साथ श्री जी की चर्चा चलते चलते ही समय से दो घड़ी पहले ही श्री जी को सूचित कर देते हैं कि श्री जी साहेब अब भोजन का समय होने वाला है। श्री जी आदेश दे देते हैं कि ठीक है, आप जाइए, अपनी तैयारी कीजिए। हनुमंत बाई जाकर के बाईजीराज जी से अर्जी करती हैं कि श्री जी ने आदेश दे दिया है, हम तैयारी करते हैं। और श्री जी अब सुंदर साथ को आदेश देते हैं, कहते हैं हुक्म हुआ श्री राज का, ल्याओ धोती पोती तेल, सेवा के शामिल मिलो तब आऊं तुम्हारी गैल। सुंदर साथ कुछ सुंदर साथ को आदेश देते हैं जो सेवा में शामिल हैं उन्हें कि आप धोती, दूसरे वस्त्र और तेल लेकर के आइए, तब मैं आपके साथ चलूं। अब यहां जो चौपाई कह रही है हुक्म हुआ श्री राज का, इस एक चरण से स्पष्ट होता है कि उस समय के जो सुंदर साथ थे, पांच हजार की जमात थी पन्ना जी में, वे श्री जी को किस भाव से मान करके सेवा करते थे। राज जी के भाव से ही वो सेवा कर रहे हैं और केवल मानने की तो बात नहीं है, वो साक्षात राज जी ही हैं। हाँ, उन्होंने पहचान की है, तो इस भाव से वो सेवा कर रहे हैं। अब सुंदर साथ तेल, धोती आदि वस्त्रों को तैयार करते हैं, क्योंकि नहाने से पहले तेल का मर्दन करके, मर्दन कहते हैं मालिश को, तो तेल की मालिश करके उसके बाद स्नान किया जाता है शरीर के स्वास्थ्य के लिए। तो श्री जी कहते हैं कि आप जाइए, अपनी अपनी तैयारी कीजिए, मुझे मेरी चर्चा में बीच में बाधा क्यों डाल रहे हो? आप तैयारी करके मुझे बुलाओ तभी मैं चलूँगा, वैसे पहले ही मैं चर्चा छोड़ करके नहीं चलने वाला। इतने में जयंती दास जी आकर के अर्जी करते हैं कि श्री जी साहेब अब आप सुंदर साथ की बात को ध्यान दीजिए, स्नान भी करने की आवश्यकता है, फिर भोजन भी करना है, उसके बाद की भी दिनचर्या है, और सुंदर साथ भी भूखे होंगे, तो कुछ विशेष तरह से जयंती काका प्रार्थना करते हैं। तो फिर श्री जी कहते हैं कि अच्छा ठीक है, चलिए चलते हैं स्नान के लिए। और उठ करके अब स्नान के लिए एक चौकी पर विराजमान हो जाते हैं। सुंदर साथ उन्हें चारों तरफ से घेरा हुआ है और सब सुंदर साथ मिल करके श्री जी को तेल लगा करके मालिश करना प्रारंभ करते हैं। एक सुंदर साथ है, ज़्यादा से ज़्यादा दो लोग भी मिल करके मालिश कर सकते हैं, की जा सकती है, लेकिन सुंदर साथ के मन में भाव है कि यदि हाथ में तेल लगा करके श्री जी की एक उंगली को भी स्पर्श करने का हमें सौभाग्य प्राप्त हुआ तो हम धन्य धन्य हो जाएंगे। सब सुंदर साथ घेरे हुए हैं, श्री जी की तेल से मालिश होती है और उस समय मालिश के लिए तेल की सेवा या कटोरी में तेल भर के लाने की सेवा एक गंगाराम जी और दूसरी गोदावरी जी करती हैं और उसमें गुलजी भाई तथा अन्य जितने भी सुंदर साथ हैं घेर करके वे सब सुंदर साथ मालिश करने की सेवा करते हैं। और मालिश के बाद बचे हुए तेल को भी सुंदर साथ प्रसादी समझ करके उसको अपने अपने सिर में लगाते हैं। ये सुंदर साथ का भाव है। अब स्नान हो गया। स्नान के पश्चात श्री जी को वस्त्र इत्यादि पहनाई जाती है। कई बार स्नान करते करते झीलने का जो प्रकरण है, चाहे वह रास की झीलना है या फिर मारा वाला जी चलिए जमुना जल झीलिए, ऐसे झीलना के प्रकरण का भी सुंदर साथ गायन करते हैं। एक स्नान की सेवा से जुड़े हुए बहुत सारी छोटी छोटी सेवाएं हैं, सब मिलकर के श्री जी का स्नान पूरा करते हैं। जैसे तेल लाने की सेवा है, लगाने की सेवा है, पानी यदि मौसम ठंडा है तो गर्म पानी करके लाने की सेवा है, श्री जी चौकी पर विराजमान हो, होते हैं तो चौकी लगाने की सेवा, हाथ पकड़ करके बिठाने की सेवा। उसके बाद कोई सुंदर साथ यदि एक जग भी पानी डालने की सेवा करते होंगे तब भी उनको लगता होगा कि अरे हमें तो श्री जी की सेवा का सौभाग्य प्राप्त हो गया। श्री जी जहाँ स्नान करते हैं उसके ऊपर चार सुंदर साथ मिल करके एक कपड़े का चंद्रवा तान देते हैं। चंद्रवा किस लिए? आजकल की तरह पक्के बाथरूम इत्यादि तो होते नहीं थे, शौचालय या स्नान घर इत्यादि, तो ऊपर से कोई भी चिड़िया इत्यादि न जाए क्योंकि जंगल का क्षेत्र है, तो कोई भी पक्षी इत्यादि ऊपर से न गुजरे क्योंकि गुजरते हुए कई बार विष्ठा भी कर सकती है। तो सुंदर साथ एक एक छोटी सी छोटी बारीकियों का ध्यान रखते हैं। तो चंद्रवा तानने से लेकर के उसके बाद स्नान के बाद श्री जी के शरीर को पोंछने की अलग सेवा है, वस्त्र पहनाने की सेवा अलग है, वस्त्र पहनाते हुए श्री जी के कुर्ते की कस बांधने की सेवा अलग है, पाग पहनाने की, माला पहनाने की सेवा पहनाते समय दर्पण दिखाने की सेवा, सोचे एक स्नान का कार्य है और उसमें भी सुंदर साथ ने सबने अलग-अलग सेवा पकड़ ली है। लिखने में, पढ़ने में या बोलने में क्या लग रहा है, श्री जी स्नान कर रहे हैं। एक क्रिया, एक वर्ब हमने प्रयोग कर लिया स्नान का, लेकिन उस एक सेवा से जुड़ी हुई बहुत सारी सेवाएं हैं, बहुत सारी छोटी-छोटी सूक्ष्म सूक्ष्म प्रक्रियाएं हैं। और सुंदर साथ उन छोटे-छोटे कार्यों को भी उसी भाव के साथ कर रहे हैं, उसी तन्मयता के साथ कर रहे हैं। इसीलिए इस अष्टप्रहर की सेवा का बहुत ही अधिक महत्व है। इस बार तो प्रसंग और परिस्थिति ऐसी बनी कि हम चाह करके भी अष्टप्रहर की सेवा का बहुत अच्छी तरह से विस्तार नहीं कर पाए। हाँ, आने वाले दिनों में यदि कभी समय लगा ऐसा तो विशेष रूप से इसकी अलग चर्चा करके हम कोशिश करेंगे कि हमारे YouTube चैनल पर सब सुंदर साथ इसका आनंद लें। एक एक बारीकी को हम जाने समझे कि किस भाव से सुंदर साथ सेवा कर रहे थे। अभी के लिए हम एक औपचारिकता के लिए संक्षेप में इसको कल की पूर्णाहुति को ध्यान में रख करके आगे बढ़ रहे हैं। अब श्री जी को स्नान कराने के पश्चात सुंदर साथ मिल करके वस्त्र आभूषण इत्यादि पहनाते हैं और फिर अब भोजन की तैयारी होती है। अब भोजन के लिए एक बहुत बड़ी चांदी की थाली है जिसको लालदास जी ने बड़े ही प्रेम भाव से बनवाया है। उसको धो करके बाईजीराज जी स्वयं अपने हाथ से धोती हैं और रुमाल से उसको पोंछती हैं। उस चांदी की थाली के अंदर सोने के और चांदी के, सोना और चांदी के दस कटोरे हैं, जिन कटोरों में विभिन्न प्रकार की दालें, सब्जियां और अलग-अलग व्यंजन रखे जाते हैं। क्योंकि दोपहर का जो भोजन है उसको राजभोग कहा जाता है। एक राजा किस तरह से भोजन करता है, श्री जी की अवस्था के हिसाब से भले ही श्री जी इतना आहार न करते हों, पर सुंदर साथ ने अपने तरफ से सेवा में कोई कमी नहीं रखी है। जो बचता है उसको सुंदर साथ प्रसादी के रूप में ग्रहण करते हैं। अब बाईजीराज जी आती हैं, मध्यान्ह को, दोपहर को थाली लेकर के आई हैं। अब भोजन करने के लिए भी श्री जी जा रहे हैं, तो श्री जी के चलने के लिए भी पावड़ा बिछाया जाता है। और सुंदर साथ के मन में एक और विशेष भाव है कि ये भोजन किसके लिए जा रहा है? श्री जी के लिए। श्री जी के भोजन को लेकर के जा रही हैं बाईजीराज जी, तो बाईजीराज जी के आगे भी सुंदर साथ उसी भाव से पावड़ा बिछाते हैं।
और उस पावड़े पर चलते हुए भोजन लेकर के बाईजीराज जी आती हैं। अब भोजन के लिए बिहारी दास जी श्री जी के लिए तखत के ऊपर एक गादी बिछाते हैं और उस पर एक रेशमी चाकला है, उस पर श्री जी साहब आकर के विराजमान होते हैं। अब श्री जी को हाथ पकड़ करके बैठाने के लिए एक तरफ लालबाई जी हैं और दूसरी तरफ धनबाई जी हैं, जो सेवा में सावधान रहती हैं, खबरदार रहते हैं। यहाँ सावधान अथवा खबरदार रहने का क्या तात्पर्य है? देखिए, एक कहावत कही जाती है, एक लोकोक्ति है संस्कृत भाषा की, कहते हैं सेवा धर्म परम धर्म योगिनाम अपि अगम्य। सेवा धर्म ऐसा धर्म है जो योगियों के लिए भी बहुत मुश्किल है। किसी एक स्थान में अकेले एकांत में रह करके ध्यान करना तो आसान है, वैसे तो वो आसान भी नहीं है, फिर भी सेवा से आसान है ध्यान करना, क्योंकि वहाँ हमें किसी विशेष व्यवस्था को नहीं देखना है, किसी और की चिंता नहीं करनी है, हो पाएगा कि ना हो पाएगा वो भी नहीं सोचना है, बस आसन लगा करके एकाग्रता के साथ में डटे रहना है। पर सेवा में क्या होता है, देखिए, एक किसी साधु ने कहा गुरु बनना सहज है, कठिन बनना दास। यहाँ दास मतलब सेवक या सेवा करने वाला। गुरु बनना सहज है, कठिन बनना दास। दास तो तब हो वहीं जब हाड़ रहे ना मांस, मतलब जब अपना अस्तित्व ही नहीं रहेगा तब कोई व्यक्ति सेवादार बन सकता है। इसका भाव क्या है, देखिए, हम कोई भी सेवा करते हैं, जो घोड़े पे चढ़ता है गिरने की संभावना भी उसी की होती है, जो कुछ नहीं करता उससे गलती हो ही नहीं सकती, जो कुछ कर रहा है उसी से गलती होती है। अब जब गलती दिखेगी, समाज उस गलती को टोकने के लिए, बताने के लिए तैयार बैठा हुआ है, क्योंकि उसके पास समय ही समय है। जो कुछ नहीं करता उसके पास पूरा समय है। अब एक सेवा करने वाला व्यक्ति, मान लीजिए कि किसी की भोजन बनाने की सेवा है, नमक थोड़ा ज्यादा हो गया तो सुनो, नमक नहीं पड़ा तब भी सुनो, यदि किसी दिन समय से पांच मिनट पहले लेकर के गए तब भी सुनो, पांच मिनट बाद लेकर के गए तब भी सुनो। ये तो एक भोजन के संदर्भ में मैं बता रहा हूं। यदि एक ही प्रकार का भोजन दो दिन लगातार बनाओ तब भी सुनो, हर दिन अलग अलग भोजन बनाए तब भी सुनो। मैंने सुना कितनी सच्चाई है वो तो राज्य जाने, पर सरकार श्री ने बहुत सारे सुंदर साथ को सेवा में तैयार किया था।
अपने तरीके से। मुझे किसी सुंदर साथ ने बताया, अब मैं उसका साक्षी नहीं हूँ इसलिए मुझे पता नहीं है, पर किसी से मुझे पता चला। जैसे किसी कार्यक्रम के बाद में प्रसाद बांटना होता था, प्रसाद बांटने की सेवा होती थी, तो यदि सुंदर साथ थोड़ा थोड़ा करके प्रसाद बांटता तो सरकार से उसको डांट के बोलते बचा के घर ले जाएगा, और यदि थोड़ा ज्यादा ज्यादा बांट दिया तो बोलते थे बाप का मान ले जो इतना इतना बांट रहा है। तो सेवा करने वाला व्यक्ति बहुत ही सजग होना चाहिए, जागरूक होना चाहिए। यहाँ जो खबरदार शब्द का प्रयोग किया है ना, उसका भाव यही है कि सेवा करने वाले व्यक्ति को इतना सजग रहना चाहिए, इतना सावधान रहना चाहिए कि कोई चूक ना हो। और दूसरी बात, क्योंकि कालमाया का ब्रह्मांड है, कोई भी पूर्ण नहीं होता है। इस कालमाया के ब्रह्मांड में परफेक्शन जैसा कोई शब्द ही नहीं है। शब्द है पर परफेक्शन नहीं है। आप कितना भी अच्छा कर लें, उससे और अच्छा होने की संभावना हमेशा बनी रहती है। तो आपसे गलती तो होगी, आपसे कमी तो होगी। अब वहाँ केवल सावधान रहने से काम नहीं चलेगा। जो कहा है ना कि दास तो तब हो वही हाड़ रहे ना मांस, आपकी कमी होगी तब भी सुनाई जाएगी, आपकी कमी नहीं होगी तब भी कमी निकाल के सुनाई जाएगी। दोनों अवस्था में आपको हाड़ मांस से रहित होकर के, मतलब जैसे मुर्दा व्यक्ति है जिसका हाड़ मांस गल गया, वो भला क्या प्रतिक्रिया कर पाएगा। तो उसी विनम्रता के भाव में प्रतिक्रिया किए बिना यदि आप सेवा कर सकते हैं तो सच्चे सेवादार हैं। यदि आप आपकी सेवा की थोड़ी सी प्रशंसा से फूल गए और थोड़ी सी खंडनी से अथवा कटाक्ष से आप दुखी हो गए तो आपकी सेवा भावना भंग हो जाएगी। क्योंकि देवचंद्र जी ने हमें क्या सिखाया, लीलबाई जी को जब लोग ताना मार रहे थे, वो आकर के सेवा मांगती हैं कि आप जो सेवा करते हैं बांके बिहारी जी की, वो सेवा मुझे दे दीजिए, भोजन मुझे बनाने दीजिए, पानी मुझे भर के लाने दीजिए। तो उन्होंने कहा था कि यदि तुम सेवा करते समय तुम्हारा दिल दुखेगा तो मेरी सेवा भावना भंग हो जाएगी, क्योंकि दुखी दिल से नहीं हो सकती ना सेवा। सेवा करते समय हृदय में वो प्रसन्नता होनी चाहिए जिसके लिए सेवा करें अथवा जिसकी सेवा हम कर रहे हैं उसके प्रति प्रेम की भावना होनी चाहिए, श्रद्धा की भावना होनी चाहिए। क्योंकि सेवा का तात्पर्य केवल उस परिश्रम से थोड़ी है। परिश्रम तो मजदूर भी करते हैं। आप अपने घर में एक काम वाली बाई रख लीजिए, वो भी खाना बना के खिला देती है, एक माता भी खाना बना करके खिला देती है, पर दोनों के कार्य में फर्क है ना।
आप काम वाली बाई को बोल दीजिए कि दीदी आज तीन की जगह पे पांच रोटी बना देना, यदि उसने पहले ही आटा गूंथ लिया हो। अब उसकी मजबूरी है कि आपके यहाँ नौकरी करनी पड़ रही है, गूंथ तो देगी पर मन ही मन पानी के साथ में आठ दस गालियां भी डालेगी कि पहले नहीं बता सकते। और ये उसी स्थान पर आपने आप खाना खा रहे हैं, तीसरी रोटी खाने के बाद यदि आप माँ को बोलेंगे कि माँ मुझे दो रोटी की भूख और है, वो तो और खुश हो जाएगी कि आज मेरे बच्चे को ज़्यादा भूख लगी है, आज मेरे बच्चे ने ज़्यादा खाना खाया। परिश्रम दोनों ही कर रहे हैं, माँ भी उतनी ही परिश्रम कर रही है, वो बाई भी उतनी परिश्रम कर रही है, पर दोनों की भावनाओं में फ़र्क है ना। तो सेवा जो है वह केवल परिश्रम से नहीं है। हम भी ज्ञानपीठ में यदि रह रहे हैं, हम कई बार कहने को तो बोल देते हैं कि हम सेवा कर रहे हैं, खेत में सेवा कर रहे हैं, कंप्यूटर की सेवा कर रहे हैं, रसोई में सेवा कर रहे हैं, झाड़ू लगाने की सेवा कर रहे हैं, पर यहाँ हम सच में देखें अपने आप को कि हम जो कर रहे हैं, एक रोबोट की तरह समय बता दिया कि अच्छा पाँच से छः बजे घंटी लगनी है, जाना है, पाँच बजे जाना है, छः बजे आना है। उस रोबोट की तरह बिना भाव के यदि हम केवल चल रहे हैं, हमारे अंग चल रहे हैं पर हृदय में भाव नहीं है, तो वह सेवा नहीं है, वो काम है फिर मजदूरों की तरह। हाँ, भले ही हम आधे घंटे के लिए करें, लेकिन हमारे हृदय में भाव है कि इस सेवा से मेरे सुंदर साथ को लाभ प्राप्त होगी। जैसे मैं उदाहरण के लिए दूसरों का उदाहरण क्यों दूं, यदि मैं मान लीजिए थोड़ी देर के लिए मुझे राज्य ने इस काबिल समझा कि मैं थोड़ा बहुत टाइपिंग इत्यादि कर सकता हूं या करेक्शन वगैरह कर सकता हूं। अब मैं ये सोच रहा हूं कि पाँच बजे से छः बजे तक मुझे टाइपिंग करना है, इतनी देर में मैं आठ दस पेज कर लेता हूँ, और उसके बाद ऐसे करते करते जब तक होगा होगा, जितनी दिन में होगा देखा जाएगा, तो वह सेवा नहीं है। हाँ, मेरे मन में ये है कि ज्ञानपीठ में अभी इतने सारे साहित्य छप रहे हैं, यदि ये साहित्य सुंदर साथ तक पहुंचेंगे तो उनके उनकी आत्मजागृति में सहायक सिद्ध होंगे। स्वामी जी के मन में जो जागने की भावना है या जो हमने वादा किया है राज्य से, सुंदर साथ से, उसके पूरा होने में ये सहायक है। इसलिए मुझे जल्दी से जल्दी इस सेवा को समाप्त करना है और अच्छी तरह से करना है, तो वह सेवा है। कई बार हम क्या कर देते हैं कि मान लीजिए कि मैं अपनी बात बता रहा हूँ या अपने जैसे सुंदर साथ की बात बता रहा हूँ, क्योंकि सेवा का हो सकता है मुझसे बहुत अधिक अनुभव आप लोगों को हो, लेकिन जैसे कागज़ में प्रूफ रीडिंग के लिए हम किसी को देते हैं, वो कागज़ में अपनी तरफ से देख करके गलतियां निकाल करके हमें दे देते हैं।
लेकिन उसके अलावा भी कई गलतियां हो सकती हैं। तो कुछ सुंदर साथ ऐसे भी होते हैं जो देखते हैं कि देखते हैं कि गलती तो है, पर कहते हैं कागज़ में लिख के दिया नहीं है, जितना हमें करके दिया जाएगा हम तो उतना ही करेंगे, वो सेवा नहीं है। और हमें जितना कहा जा रहा है, हमारी जितनी क्षमता है, उस क्षमता को और पुश करके और अपनी लिमिट को और आगे बढ़ा करके यदि हम कर रहे हैं तो वास्तव में वो सेवा है। तो खबरदारी का ये भाव है, सावधानी का ये भाव है कि किसी भी तरह से कहीं भी कमी न रह पाए। अब यहाँ श्री जी भोजन के लिए विराजमान हुए हैं। यहाँ एक सुंदर साथ हैं ललिता जी, क्योंकि राजस्थान की हैं। राजस्थान में एक शब्द बहुत अधिक प्रचलन में है, घणी खम्मा। घणी खम्मा मतलब क्षमा कर दीजिए। तो आकर के ललिता सखी घणी खम्मा कहती हैं और कहते हैं कि धामधनी सबका कल्याण करे। इसका अर्थ ये होता है वास्तव में कि धामधनी सबका कल्याण करे, इस तरह से वो उच्चारित करती हैं। और अब श्री जी भोजन कर रहे हैं। भोजन के समय मुकुंद दास जी वाणी गायन करने के लिए बैठ जाते हैं। उनके साथ में कन्नड़ हैं, परमानंद हैं, मानबाई हैं, ऐसे कई सुंदर साथ हैं जो वाणी गायन के लिए बैठते हैं। देखिए सामान्य रूप में वैसे तो हम भी कई बार इस चीज़ का पालन नहीं करते, पर जिस प्रकार भोजन तीन प्रकार के होते हैं, सातसी, राजसी और तामसी, है ना। तामसी भोजन किसे कहते हैं, हम वैसे कुछ दिन पहले ही चर्चा में सुन चुके हैं, मैं उसको दोहरा नहीं रहा हूं, समय की अधिकता हो जाएगी नहीं तो। तो केवल भोजन तमोगुणी, रजोगुणी और सतोगुणी नहीं होते। आपकी अवस्था कैसी है उस भोजन को करते समय, उससे भी भोजन का प्रभाव आपके मन पर पड़ता है। जैसे भले ही भोजन सात्विक हो, पर आप किसी से झगड़ा करके आए और गुस्से में खा रहे हैं, तो उस भोजन का आप पर तामसी ही प्रभाव पड़ेगा। तो ये भावना का भी फर्क होता है। इसलिए प्रयास किया जाता है, कहा जाता है कि जब भी भोजन करें मन शांत होना चाहिए। इसीलिए प्रार्थना की जाती है ना। प्रार्थना करते करते यदि मान लीजिए कि किसी कारण से भोजन से कुछ समय पहले ही यदि हमारे अंदर थोड़ा सा क्रोध भी आया होगा, तभी भी हम यदि प्रार्थना करते हैं तो उस समय भक्ति भावना आती है, मन थोड़ा शांत होता है, इसलिए भोजन का प्रभाव भी अच्छा हो जाता है। तो कहा जाता है कि भोजन करते समय पहली बात तो ये है कि मन शांत हो, दूसरा ये कि भोजन के बीच में जहाँ तक संभव हो सके बात न की जाए, मौन रह करके भोजन किया जाए।
यदि किसी प्रकार का चिंतन भी आते हैं तो भी वो भी सकारात्मक ही चिंतन हो। अब सुंदर साथ के मन, सुंदर साथ के मन में ये भावना है कि ये जिस समय श्री जी भोजन कर रहे हैं ये समय भी हमारा व्यर्थ में ना जाए, इसलिए जो सुंदर साथ गा सकते हैं वो सुंदर साथ वाणी गायन के लिए बैठ जाते हैं और श्री जी को वाणी गा करके सुनाते हैं। उसके बाद अब श्री जी ने भोजन कर लिया है। भोजन के पश्चात जो भी श्री जी की थाली में से बचा हुआ भोजन है वो सुंदर साथ उसे प्रसाद के रूप में लेते हैं। उसके बाद छबील दास जी यदि बीच बीच में भोजन के बीच में जल की आवश्यकता पड़ती है तो जल दे देते हैं। बाद में हाथ इत्यादि धुलाने के लिए भी जल देने की सेवा करते हैं। कुल्ला कराने के लिए पीक दान की सेवा वल्लभ दास जी देते हैं। श्री जी के पास समीप में नज़दीक ही हमेशा दो पीक दान रखे रहते हैं आवश्यकता के अनुसार। एक एक चीज का वो ध्यान रख रहे हैं। अब देखिए, चूंकि मैंने पहले ही कहा कि सेवा करने वाले व्यक्ति को स्वयं का अस्तित्व भुला देना होता है। एक समर्पण का गुण है, एक सेवा का गुण है। बिना सेवा के समर्पण की भावना विकसित नहीं होती और बिना समर्पण के सेवा की भावना नहीं आती। दोनों एक दूसरे के पूरक होते हैं। सेवा में केवल खाना बना करके खिलाना तो नहीं आता है। मान लीजिए कि यहाँ कोई एक उदाहरण के लिए एक व्यक्ति है कोई, मैं यहाँ श्री जी से तुलना नहीं कर रहा, पर एक व्यक्ति कुल्ला कर रहा है और किसी पात्र में थूक रहा है। हम जैसों को तो घृणा आएगी, सच में आएगी, लेकिन सुंदर साथ के मन में ये भावना नहीं है। और उस अवस्था तक पहुंचाने के लिए ही श्री जी ने सूरत से जब से निकले हैं तब से हर परिस्थिति में सुंदर साथ को ढाल करके तैयार किया है कि अब अपना अस्तित्व ही वो भूल चुके हैं। ये घृणा, देहा, देह का आभास, ऐसे शब्द वो भूल चुके हैं। अब उन्हें इन सब चीज़ों से कोई लेना देना ही नहीं है। अब भोजन हो चुका है। भोजन के पश्चात लालदास जी और केशव दास जी दो ऐसे सुंदर साथी, क्योंकि ये तो दस वर्ष की लीला है ना। पन्ना जी पहुंचने के बाद पन्ना जी में कितने सारे ग्रंथों का अवतरण हुआ है। खिलवत, परिक्रमा, सागर, सिंगार, मारिफत, छोटा कयामतनामा, ये सब ग्रंथ पन्ना जी में ही अवतरित हुए। अब भोजन के समय तो अवतरित नहीं हो सकते वाणी, है ना। लेकिन हाँ, उसके अलावा यदि वाणी अवतरित होती है तो उसको लिखने की सेवा के लिए लालदास जी और केशवदास जी श्री जी के बगल में, श्री जी के बाजुओं में बैठा करते हैं और पूर्ण रूप से समर्पित होकर के चौपाइयों को लिखने की वह सेवा करते हैं। अब मयाराम जी श्री जी वैसे भोजन कर चुके हैं, लेकिन मायाराम सुंदर साथ को एक भाव है कि भोजन के पश्चात गरम गरम चने वो लेकर के आते हैं भून करके। आज भी वो प्रक्रिया पन्ना जी में है कि पन्ना जी के भोग में चना लगभग लगभग हमेशा शामिल होता है। शाम के भोग में, शाम के प्रसाद में तो चने को शामिल किया ही जाता है, वो उस समय की प्रक्रिया है। तो मायाराम जी चना लेकर के आते हैं, श्री जी उसको ग्रहण करते हैं। बाईजीराज जी बहुत प्रेम से श्री जी को ऋतु अनुसार कभी थोड़ा सा दूध, कभी ऋतु के अनुसार दही इत्यादि प्रस्तुत करती हैं, जिसे श्री जी स्वीकार करते हैं। इस तरह भोजन ग्रहण करने के पश्चात अब श्री जी पढ़ते हैं, थोड़ी देर के लिए आराम करते हैं। अब यहाँ इस भोजन कराने वाली सेवा के समय में भी एक चौपाई आती है जिसमें महाराजा छत्रसाल जी का वर्णन है कि महाराजा अरुगावही अपने हाथ तंबोल श्री राज रीझ के कहत हैं, कोई नहीं सेवा इन तौल। भोजन के पश्चात श्री जी को पान का बीड़ा देते हैं, श्री जी उसको ग्रहण करते हैं और कहते हैं कि महाराजा छत्रसाल जी की सेवा की तुलना में इस दुनिया में और कोई सेवा ही नहीं है। हमारे जैसा सोचे तो सोचे कि क्या किया, एक पान का बीड़ा ही तो दिया है ना। लेकिन हम तो एक एक क्रिया को देख रहे हैं, उस प्रक्रिया के पीछे का जो प्रयास है, प्रयत्न है, वो बड़ी बात है। इतने सारे कार्यों के बीच में, इतनी सारी जिम्मेदारियों के बीच में समय निकाल करके, मैंने कल की चर्चा में भी कहा था कि उनकी कितनी सारी जिम्मेदारियां थी। पहले प्रहर में भी हमने उनका नाम सुना, दूसरे प्रहर की चर्चा के समय में भी हमने उनका नाम सुना, अभी भोजन करा रहे हैं तब भी हम उनका नाम सुन रहे हैं। आगे भी प्रसंग आता है कि श्री जी भोजन के पश्चात कभी-कभी माणिक भाई जी के घर में जाते हैं थोड़ी देर टहलने के लिए और वापस आते हैं। वहाँ श्री जी को जहाँ कहीं भी बैठना होता है या उठना होता है, श्री जी का हाथ पकड़ करके बैठाने की सेवा या उठाने की सेवा महाराजा छत्रसाल जी करते हैं। एक तरफ छत्रसाल जी, दूसरी तरफ लालदास जी। जब कभी महाराज जी नहीं आ पाते किसी कारण से तो बाकी दूसरे सुंदर साथ वो सेवा लेते हैं। इस तरह सुंदर साथ श्री जी को भोजन कराने के पश्चात स्वयं भी भोजन करते हैं और माणिक भाई जी के घर में जा कर के पुनः वापस लटकनी मटकनी चाल अर्थात मस्ती भरी चाल से चलते हुए आते हैं और अपने पलंग पर श्री जी विराजमान हो जाते हैं। थोड़ी देर बैठते हैं, फिर कमर सीधी करने के लिए थोड़ी देर लेटते भी हैं। अब ये तीसरा प्रहर शुरू होता है। तीसरा प्रहर बारह बजे से तीन बजे के बीच की बीतक है ये। लेकिन कई बार भोजन करते समय थोड़ी देरी भी हो जाती है, कई बार समय से भी करते हैं, पर यह सामान्य रूप से एक सामान्य नियम के हिसाब से दूसरे प्रहर में भोजन की लीला समाप्त हो जाती है और उसके बाद अब श्री जी पौड़े हुए हैं, क्योंकि अब कोई और कार्य नहीं कर रहे हैं। तो गाने वालों की बारी रखी हुई है, चौदह बारियां हैं, अर्थात चौदह समूह है। एक समूह आता है, कुछ गायन करते हैं थोड़ी देर के लिए और फिर वो चले जाते हैं, तो दूसरे सुंदर साथ की बारी आती है, वो आकर के रिझाते हैं। अब उसमें गाने की जो सेवा है, जिन जिन का गला जैसा है, जिनके पास जैसी कला है, अपने अपने हिसाब से आकर के सुनाते हैं। अब इसमें यहाँ पर भी कुछ सुंदर साथ हैं जो गायन की सेवा करते हैं। देखिए, गायन के लिए केवल राग सीखना पर्याप्त नहीं है राज्य को रिझाने के लिए। राग जानने वाले दुनिया में लाखों कलाकार होंगे, पर परमात्मा को प्रसन्न करने के लिए राग के साथ साथ में अनुराग का होना भी आवश्यक है। अनुराग अर्थात प्रेम। यहाँ सुंदर साथ को राग का भी ज्ञान है और अनुराग का अनुभव भी है, अर्थात उनके हृदय में प्रेम भी है। राग का ज्ञान मैं इसीलिए कह रहा हूं क्योंकि पांच हजार की जमात है, बहुत सारे होंगे जिनको राग का ज्ञान होगा। वाणी भी जब हम देखते हैं, इसमें राग श्री है, राग बिलावल है, राग श्री मारू है, ऐसे बहुत सारे रागों का वर्णन आता है। बहुत सारे प्रकरण हैं जो रागों में अवतरित हुए हैं, जिनको सुंदर साथ जानते हैं, तो ये सब सुंदर साथ आकर के श्री जी को वाणी गा करके सुनाते हैं। उसी में एक सुंदर साथ हैं, जब श्री जी पौड़े हुए हैं, एक सुंदर साथ आती हैं और आकर के श्री जी के चरणों में अपना सिर रखते हुए कहते हैं, श्री राज मारो टपले। टपला किसे कहते हैं? जैसे सिर पे ऐसे टैप करना। इसमें क्या है? ये कौन सी सेवा है? इसको आप कौन सी सेवा में लेंगे, कैसी सेवा में लेंगे? फिर भी लालदास जी ने उनका नाम यहाँ शामिल किया। इसका कारण क्या है पता है?
आप केवल शारीरिक परिश्रम करें वही सेवा नहीं है। जैसा कि मैंने पहले ही कहा, सेवा परिश्रम तो मजदूर भी करते हैं, पर यहाँ उन माता के इतने से प्रयास से कि श्रीराज मारो टकले टपले, एक दिन के लिए तो नहीं है ये, हर दिन की उन, उनकी दिनचर्या है। तो श्री जी जैसे ही उनको देखते हैं, अपने निश्चित समय पर आते आती हैं जब, तो श्री जी उनको देख करके मुस्कुराते हैं और उनके सिर पर ऐसे हाथ रख देते हैं, बड़े प्यार से वो टपला मारते हैं, केवल उस सुंदर साथ की इच्छा को पूरी करने के लिए। जैसे सुंदर साथ राज्य को रिझाते हैं, वैसे ही राज्य भी उस सुंदर साथ को रिझा रहे हैं, पहली बात। और दूसरी बात, आपकी किसी भी हरकत से, गलत हरकत नहीं है, आपकी किसी भी हरकत से यदि राज्य या सदगुरु के चेहरे पर मुस्कुराहट आ रही है तो वो सेवा है। कुछ भी हो सकता है वो, कई बार उसके लिए बहुत अधिक परिश्रम भी करना पड़ता है, कभी-कभी परिस्थिति के हिसाब से छोटे से प्रयास से भी वो मुस्कुराते हैं। वैसे तो राज्य हम हमेशा हमसे रिझे रिझाए ही हैं, पर ये हमारी परीक्षा है, ये हमारे लिए एक अवसर है। तो वो सुंदर साथ उस अवसर का लाभ लेती हैं। अब श्री जी पौड़े हुए हैं, वाणी गायन की प्रक्रिया शुरू होती है। चौदह बारियां हैं गाने वाली, किसी बारी में शेख बदल जी गाते हैं, बख्तावर जी गाते हैं, ललिता सखी भी गाती हैं। एक चंद्रावली नाम की सुंदर साथ है, वो पंजाबी भाषा में कीर्तन बना करके, भजन इत्यादि बना करके गायन करके सुनाती हैं। अब इस एक चौपाई को पढ़ करके सुंदर साथ कह सकते हैं कि चंद्रावली भी तो भजन गाती थी, हमें भजन गाने से क्यों रोका जाता है। चंद्रावली जी जो भजन गाती थी उस समय कोई बॉलीवुड के मूवी नहीं थे, फिल्म नहीं थे कि फिल्मी धुनों पर वो भजन गाती। या तो उस समय के जो लोक धुन होंगे लोकगीत के, या फिर शास्त्रीय राग होंगे, और कोई ऐसे ऊटपटांग शब्द नहीं होंगे, असैद्धांतिक बातें नहीं होंगी। इसीलिए उस समय के भजन में और आज जो फिल्मी धुनों में भजन होते हैं दोनों में फर्क है। केवल फिल्मी धुनों में जो भजन होते हैं उनके लिए मना किया जाता है, शास्त्रीय राग पर आधारित हैं और वाणी के सिद्धांत के अनुकूल हैं, तो ऐसे भजन के लिए मना नहीं किया जाता है। तो चंद्रावली जी आकर के गाने की सेवा करते हैं। ऐसे ऐसे सुंदर साथ हैं जो वाणी गायन करके सुना रहे हैं चौदह बारियों में। सुनने वाले स्वरूप की पहचान है हमें, सुनाने वाली ब्रह्म सृष्टियों की भी पहचान है, सेवा की पहचान है। अब इसमें एक विशेष बात बता रहे हैं श्री लालदास जी, और वो विशेषता है वाणी की विशेषता, कि जिस वाणी का गायन कर रहे हैं उस वाणी की क्या विशेषता है। कहते हैं कि ये जो वाणी है, जिन वाणी गाय से होत है दीदार हक, इस वाणी के ज्ञान गाने से क्या होता है? राज्य का दीदार होता है। यहाँ गाने का तात्पर्य केवल शाब्दिक रूप से गायन करने से नहीं, यदि हम उसका भाव भी समझ रहे हैं तो इसी वाणी में राज्य विराजमान है। हम क्या कहते हैं? हक बैठे इन इलम में तो दिल अर्श हुआ रोशन। इस वाणी में राज्य बैठे हुए हैं। इस वाणी का सुंदर साथ गायन करके सुनाते हैं। ये आठ प्रहर में चौदह बारियां हैं। ऐसा नहीं है कि पाँच सात मिनट गा करके एक बारी चली जाती होगी। चौदह बारियां मिल करके पूरे दिन में गायन करते हैं जब भी समय होता है। जैसे अभी लगभग एक प्रहर का समय है तो कुछ बारी वाले आते हैं, जब तक वो गा सकते हैं, जब तक उनका गला साथ देता है तब तक वो गाते हैं। उसके बाद दूसरे सुंदर साथ जब आ जाते हैं कि चलो अब हम गाएंगे, उनके आने के बाद ही पहली बारी छोड़ते हैं। जैसे रिले दौड़ होता है ना, पहले वाला पहुंचाएगा तब भी आगे दौड़ पाएंगे। हम इस तरह नहीं करते। हम क्या करते हैं कि हमने इतनी देर कर लिया, अब कोई करे ना करे, हम इस तरह से छोड़ देते हैं। यहाँ सुंदर साथ जब तक दूसरी बारी नहीं आ जाती तब तक पहले वाले गाते रहते हैं, फिर दूसरी बारी आती है पहले वाले जाते हैं। इस तरह से बारी बारी से वाणी गायन करते हैं। और ऐसे गायन करते करते अब चौथा प्रहर भी शुरू हो जाता है। लगभग लगभग चौथे प्रहर की शुरुआत हो जाती है। शाम के साढ़े चार बजे का समय होता है, जिसके लिए हम गायन करते हैं ना, पिछला बाकी दिन रहा घड़ी चार, धाम वतन चलने की मोमिन करे विचार। हम क्या कहते हैं कि परम धाम से जब हम आए उस समय वहाँ के, वहाँ की लीला के हिसाब से, वहाँ की अष्ट प्रहर की लीला के हिसाब से शाम के, शाम का पहला प्रहर अथवा दिन के अंतिम प्रहर में चार घड़ी शेष रह रही थी या चार घड़ी बाकी था, और उस समय हम पाट घाट जाने वाले थे, पधारने वाले थे भ्रमण के लिए, प्रेम लीला के लिए, और हमें माया का खेल देखने के लिए यहाँ आना पड़ा अथवा हम यहाँ पर आए। अब चितवनी का समय हो रहा है तो सुंदर साथ आते हैं और उस समय भी गायन तो कर ही रहे होते हैं, पर सुंदर साथ आकर के श्री जी से अर्जी करते हैं कि श्री जी साहब अब हमें आप परमधाम लेकर के चलिए, धाम वतन चलने की मोमिन करे विचार। अब श्री जी भी सुंदर साथ को इशारा कर देते हैं कि चलिए अब चितवनी की तैयारी करते हैं। अब चितवनी की तैयारी में सबसे पहले तो सब सुंदर साथ मिलकर के इन चौपाइयों का गायन करते हैं कि किस तरह से अब हमें परमधाम चलना है। श्री जी चितवनी कराने के लिए अब तैयार हैं। तो सुंदर साथ के मन में भाव है कि जैसा श्रृंगार परमधाम में किया गया है वैसा ही श्रृंगार हम यहाँ पर भी कराएं। इसीलिए कुछ सुंदर साथ श्री जी का श्रृंगार कराने के लिए तैयार होते हैं। अब सबसे पहले श्री जी को एक सफ़ेद चादर ओढ़ाई जाती है जिसमें सोने के तार जड़े हुए, सोने के तारों से जड़ करके बनी हुई है। श्री जी के कमर में पटुका बांधा जाता है और जिस श्री जी को ऐसा कुर्ता पहनाया जाता है जिसमें बहुत अच्छी अच्छी बेल बूटियां बनी हुई है। श्री जी की गादी के लिए बिहारी दास जी मखमली तकिया लेकर के आते हैं। और अब उस समय भी जब तक ये तैयारी चल रही है उस समय भी वाणी गाने वाले सुंदर साथ ये नहीं देख रहे हैं कि चलो तैयारी चल रही है, तैयारी चल रही है अपने जगह पर, पर हम अपनी सेवा क्यों छोड़ें, हमें अवसर मिला है, हम ये सेवा करते ही रहेंगे। सुंदर साथ वाणी गायन करते रहते हैं। अब श्री जी का श्रृंगार कराने के बाद वहां से उठते हैं सेज पर से, जिस सेज पर लेटे लेटे श्री जी वाणी गायन सुन रहे थे वहां से श्री जी साहब उठते हैं और चितवनी कराने से पहले नित्य क्रिया से निवृत्त होने के लिए कभी घनश्याम जी के घर जाते हैं, कभी किसी और सुंदर साथ के घर में, क्योंकि सुंदर साथ का भाव भी रखना है। अब वहाँ लालबाई जी, क्योंकि उनकी सेवा है पावड़ा बिछाने की, वो पावड़ा बिछाने की सेवा करते हैं। कभी किसनी बाई उसकी सेवा करते हैं एक पावड़ा बिछाने की। इसी तरह से गंगा दास है, शोभा दास है, ये सब सुंदर साथ भी पावड़ा बिछाने की सेवा करते हैं। अब वहाँ से उठ करके कभी श्री जी लक्ष्मीदास जी के घर जाते हैं, कभी किसी और के घर में, इस तरह चल करके अलग-अलग सुंदर साथ के घर में पहुंच करके मस्ती भरी चाल से, लटकनी मटकनी चाल से चलते हुए आकर के गादी पर विराजमान हो जाते हैं। अब श्री जी के दोनों बाजू पर दो तकिए रखे हुए हैं और पावड़े के ऊपर चलते हुए श्री जी अपने गादी पर विराजमान हैं। श्री जी जब गादी पर विराजमान हुए उसके पश्चात अब उनके चरणों को धोने के लिए, चरण पखारने के लिए छबील दास जी जल भर के लाने की सेवा करते हैं, जल लेकर के आते हैं। अब मुकुंद दास जी, प्रेम दास जी, ये दो सुंदर साथ श्री जी के चरणों को धोते हैं और केशव दास जी रुमाल लेकर के अत्यंत प्रेम पूर्वक उन चरणों को जो कि जिनको अभी धोया गया है उन चरणों को पोंछने की सेवा करते हैं। और उसके बाद अब श्री जी को यदि रुमाल की आवश्यकता पड़ती है तो नारायण दास जी बहुत ही प्रेम पूर्वक रुमाल देते हैं। और उसके बाद अब जो चरणामृत श्री जी के चरणों को धोने के बाद जो जल वहां पर उपलब्ध होता है उस जल को सुंदर साथ चरणामृत समझ करके ग्रहण करते हैं। अब चितवनी से पहले थोड़ी देर पहले श्री जी को कुछ हल्का फुल्का आहार कराया जाता है, कुछ हल्का नाश्ता ले लेते हैं। अब नाश्ते में वैसे तो विशेष रूप से श्री जी को कुछ आयुर्वेदिक औषधियाँ जैसे लौंग है, इलायची है, जावंत्री है, जायफल है, ऐसे आयुर्वेदिक औषधियों को मिला करके काढ़ा बना करके दिया जाता है। और उसके लेने के बाद अब श्री जी सुंदर साथ को चितवनी कराने के लिए तैयार हैं। सुंदर साथ आकर के अब गायन करते हैं। जब श्री जी तैयार हो गए तब कि धाम वतन चलने की मोमिन करे विचार। इसी समय हम परम धाम से आए थे, अब हम जाने का विचार करते हैं। अब जब महाराजा छत्रसाल जी आए होते हैं उस समय ये सेवा करते हैं, श्री जी को दोनों बाजू में पकड़ करके अपने आसन पर बैठाने की सेवा। कहते हैं श्री महाराजा आवत सब सेवा में शामिल, अत स्नेह सो सेवा करे, पाक दिल निर्मल। हर सेवा में वह शामिल हैं। और कहते हैं जो सेवा सकुंडल करी अपने तन मन धन, अपना तन धन सौंपिया तो कहया अमीरुल मोमिन। हमने कल की चर्चा में भी सुना था, परसों की चर्चा में भी सुना कि छत्रसाल जी को अमीरुल मोमिन क्यों कहा गया, ये कारण है। अपना तन मन धन सब कुछ समर्पित किया और उनके जैसा करने वाला कोई नहीं था, न कोई होगा आगे, इसलिए उन्हें अमीरुल मोमिन की शोभा मिली है। अब परम धाम की चितवनी का समय हो गया है। चितवनी से पहले कुछ सुंदर साथ के मन में ऐसी भी भावना आती है कि जैसे राजा महाराजा होते हैं तो राजा महाराजा की सुरक्षा के लिए लोग क्या करते हैं, उनके कुछ सैनिक हथियार लेकर के ढाल, तलवार, भाला अथवा बर्छी इत्यादि लेकर के रहते हैं। तो वहाँ पर भी कुछ सुंदर साथ हैं जो विशेष रूप से ढाल तलवार लेकर के खड़े होने की सेवा करते हैं। ऐसा नहीं कि सुरक्षा के लिए आवश्यक है, केवल सुरक्षा की बात होती तो महाराजा छत्रसाल जी के सैनिक भी वहां पर वो सुरक्षा दे सकते थे, पर सुंदर साथ के मन में एक सेवा की भावना है और श्री जी के प्रति सम्मान की भावना है। यहाँ पर ये सम्मान का प्रतीक है कि जिनके लिए हम ढाल तलवार इत्यादि लेकर के तैयार हो रहे हैं, उनको एक जैसे संसार में एक महाराजा की शोभा होती है, इसी तरह से हमारे लिए भी श्री जी इस संसार के राजा महाराजा से कम तो नहीं है। इस भाव में उन्होंने ये सेवा की है। उसमें कुछ दिनों तक मुरलीधर जी ये सेवा करते हैं, कुछ दिनों तक भिखारी दास जी ये सेवा करते हैं, फिर गिरधर जी उस सेवा को करते हैं। उसी सेवा को कुछ दिन लालदास जी ने भी की, कुछ दिन संत दास जी ने की, कुछ दिनों के लिए सूरज सिंह ने, ऐसे बारी बारी से सुंदर साथ इस सेवा को करते हैं। अब श्री जी को श्रृंगार भी कराया जा चुका है, महाराजा छत्रसाल जी ने श्रृंगार की सेवा भी की है, दूसरे और सुंदर साथ ने मिलकर के पहनाने की भी सेवा की है। और उसके बाद अब पांचवा प्रहर, इतने समय तक साढ़े चार बजे के बाद ये सब कुछ करते करते कुछ समय व्यतीत होता है और पांचवें प्रहर की शुरुआत होती है। एक सुंदर साथ आती हैं लच्छोबाई। लच्छोबाई आकर के श्री जी से कहते हैं कि श्री जी साहब, आज हमें कौन से घाट लेकर के जा रहे हैं? लच्छो अरज करत है, राज पधारो कौन घाट, श्री राज उत्तर देत हैं आज पधारे पाट। आज हम पाट घाट लेकर के जाएंगे, क्योंकि परम धाम से जिस समय जिस घड़ी जिस दिन हमें यहाँ आना था या हम यहाँ आए, वैसे तो आज भी वहाँ पर तो सोई घड़ी सोई पल कहते हैं, तो वहाँ जाना था, इसीलिए श्री जी कहते हैं कि हम पाट घाट लेकर के जाएंगे। अब श्री जी सब सुंदर साथ को वहाँ चितवनी कराने के लिए तैयार हैं। कहते हैं कि कहा कहूँ इन समय की, जहाँ राज बिराजे तखत, आई जी मोरछल करत हैं सो कहियो न जाए बखत। जब धामधनी श्री जी साहेब तख्त पर विराजमान हैं, बाईजीराज जी अथवा जिनको हम तेज कुंवरी जी भी कहते हैं, वे श्री जी को मोरछल करते हैं। उस शोभा का वर्णन किस तरह से किया जाए। महाराजा छत्रसाल जी दूसरे तरफ मोरछल लेते हैं और श्री जी को चंवर करते हैं। कभी-कभी लालदास जी और केशवदास जी के मन में भी होता है कि चलिए हम भी सेवा करते हैं, श्री जी के पी-, पीठ के पीछे जाकर के वो भी मोरछल करने की सेवा करते हैं। अब चितवनी का समय हुआ। कहते हैं चितवनी की बारी मिने भोग दियो बखत इन, गावत संझा को अवसर पहर रात लो रोशन। अब चितवनी के समय में बारी बारी से सुंदर साथ संध्या को अवसर का गायन करते हैं। संध्या को अवसर में क्या है, ये एक प्रकार की चितवनी ही है। अब आज के समय में हमारी वो अवस्था नहीं है कि हम गाते गाते ध्यान कर सकें, गाते गाते चितवनी कर सकें, पर उस समय की सुंदर साथ की वो परिस्थिति थी कि भावलीनता में भी उनका भाव सीधे राज्य से ही जुड़ता था। तो वो संध्या को अवसर में शाम के समय में परमधाम में होने वाली लीला, अलग अलग पक्षों की लीला, जैसे मान लीजिए कि कृष्ण पक्ष के पंद्रह दिन हैं तो उसमें क्या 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 लीला होती हैं, शुक्ल पक्ष के पंद्रह दिन में क्या क्या लीला होती है, वो सारा गायन करते हैं सुंदर साथ। और इस तरह से गायन और उसके पश्चात चितवनी की जो प्रक्रिया है वो एक प्रहर रात्रि तक चलता है, मतलब रात्रि का एक प्रहर व्यतीत हो जाता है। अब उसमें मनाबाई आकर के श्री जी को अर्जी करती हैं संध्या को अवसर के गायन के पश्चात कि श्री जी साहेब, आप हमें राज्य का और श्यामा जी का श्रृंगार बताइए। अब यहाँ श्रृंगार के वर्णन का तात्पर्य क्या है कि श्री जी वर्णित करेंगे और सुंदर साथ उस वर्णन के आधार पर चितवनी करेंगे। तो श्री जी वस्त्रों की शोभा का वर्णन करते हैं कि किस तरह से श्यामा जी ने सेंदुरिया रंग की साड़ी पहन रखी है और क्या है, आसमानी रंग की पिछोरी है। श्यामा जी की जो कंचुकी है, जिनको आजकल की बोलचाल की भाषा में ब्लाउज कहा जाता है, ये श्याम रंग की है। ये तो श्यामा जी का श्रृंगार हो गया। राज्य का जो पाग है, पाग मतलब जिसको पगड़ी भी कहा जाता है, सिंदूरिया अर्थात लाल रंग की पाग है। वैसे तो कहने को लाल रंग है, पर सागर श्रृंगार में जहां राज्य की शोभा का वर्णन है, वहीं एक चौपाई कुछ इस तरह से भी है कि पाग बदले कई कोट पल में, एक पल में पाग की सुंदरता करोड़ों बार बदल जाती है। जैसी आत्मा की इच्छा है उस रूह को रिझाने के लिए वह पाग वैसे ही रूप धारण कर लेता है, क्योंकि जड़ तो है नहीं, वहां तो सब कुछ चेतन है। हाँ, हमें समझाने के लिए, एक आधार देने के लिए उस पाग का वर्णन हुआ। सोने की तारों में जामा सुपेत जवेर तार, सफेद रंग की जवाहरातों से जड़ी हुई, सोने की तार में जड़ी हुई जामा अर्थात कुर्ते की शोभा है, आसमानी रंग की पिछौरी है राज्य की। और इस प्रकार से, इसी प्रकार नीलो न पीलो रंग का पटुका है। नीलो न पीलो मतलब तोते के जैसा जो रंग होता है उसको कहते हैं नीलो न पीलो रंग का जो पटुका है, जिसको राज्य ने कमर में धारण किया हुआ है। केसरिया रंग का इजार है। तो ये राज्य का श्रृंगार है। इस प्रकार ये तो क्योंकि श्री लालदास जी ने संक्षेप में वर्णन किया, श्री जी साहेब पूर्ण रूप में वर्णन करके युगल स्वरूप की शोभा और श्रृंगार का वर्णन करा के चितवनी कराते हैं और साथ में ये भी बताते हैं कि आज का जो दिन है नौरंग बाई का नृत्य है। नौरंग बाई का नृत्य कहाँ? चौथी भूमि में नौरंग बाई का नृत्य होना है। तो नौरंग बाई की भी श्रृंगार का वर्णन करते हैं, उनके वस्त्र का वर्णन करते हैं कि उन्होंने श्याम रंग की साड़ी पहनी हुई है और उनकी जो कंचुकी है, उनकी जो ब्लाउज है वो पीले रंग की है, आम के जैसी। कहते हैं आंबा रस कंचुकी, जो पका हुआ आम होता है पीले रंग का, उस तरह की कंचुकी है। और पांच रंगों की पट्टी वाली उन्होंने चरणिया, जिसको आज की भाषा में पेटीकोट कहा जाता है, वह धारण किया हुआ है। पहनी इजार नीली, नीले रंग की इजार पहनी हुई है। इजार जहां तक मैं समझता हूं जो चूड़ीदार पायजामा होता है उसको कहा जाता है। ये नीरत करने वाली नौरंग बाई की शोभा है, ये उनका श्रृंगार है। इस तरह से श्री जी साहेब ने सुंदर साथ को परम धाम की चितवनी कराई। श्री लालदास जी कहते हैं कि स्वरूप दाता ब्रह्मांड में भय हैं दो तीन, सो लिखे शास्त्रों में ने जो लियाए आके। इस ब्रह्मांड में स्वरूप की पहचान कराने वाले केवल दो तीन लोग ही हुए जिन्होंने शास्त्रों में अपने इष्ट और आराध्य का वर्णन करके सुनाया है। जैसे कि नारद जैसे ऋषि हुए, नारद ऋषि ने अपने ग्रंथों में विष्णु भगवान की शोभा का वर्णन करके सुनाया। इसी तरह से बहुत अधिक नहीं है जिन्होंने अपने आराध्य और इष्ट का स्वरूप बता करके सुनाया, पर एक अक्षरातीत हैं जिन्होंने ब्रह्म सृष्टियों के लिए परम धाम की शोभा श्रृंगार को अपनी ही नहीं, श्यामा जी के भी शोभा श्रृंगार को इस संसार में ला करके प्रकट कर दिया है। क्या कहते हैं? सो स्वरूप वैकुंठ का जाए कह्या मलकूत, कहने वाले फिरस्ते जिनका ठौर जबरूत। एक स्वरूप तो वैकुंठ वाला हो गया, जैसे नारद जी ने वर्णन किया। कहने वाले भी इस संसार के फरिश्ते ही हैं या अवतार या महापुरुष हैं। तो वैकुंठ तक का उन्होंने वर्णन किया है। दूसरा जो स्वरूप है वो अक्षरधाम का है। पहला स्वरूप वैकुंठ का, दूसरा स्वरूप अक्षरधाम का, जिनका वर्णन उनकी सूरताओं ने, जिनको हम पंचवासना कहते हैं। पंचवासनाओं में से कबीर जी ने थोड़ा वर्णन किया होगा, सुखदेव जी ने थोड़ा वर्णन किया है, उनके अलावा और किसी ने नहीं किया। पर ये जो परम धाम की शोभा है, परम धाम की छवि है, उसका वर्णन किसने किया? ए सूरत अरस अजीम की जाए कहया अक्षरातीत। ये चौपाई बहुत ही महत्वपूर्ण है। कहते हैं कि जो तीसरा स्वरूप है, पहला वैकुंठ का स्वरूप जिसको नारद जैसे ऋषियों ने कहा, दूसरा अक्षर का स्वरूप जिनको कुछ पंचवासनाओं ने वर्णन किया, और तीसरा जो स्वरूप है परम धाम का, उसे कहने वाले कौन है? कहने वाले धाम धनी और सुनने वाले सुने मोमिन कर परतीत। सुनने वाले ब्रह्म सृष्टि हैं जिन्होंने उनको विश्वास करके सुना, और सुनने वाले भी कैसे हैं? निष्ठाबद्ध सुनत है जाए सांच होवे कान। जिनके कान सच्चे होते हैं, मतलब हृदय के कान से वो सुनते हैं और निष्ठाबद्ध होकर के सुनते हैं। अब उसके बाद चितवनी के पश्चात अब सुंदर साथ के मन में ये भाव है कि श्री जी की आरती करनी है। प्रतिदिन आरती होती है। सुंदर साथ आरती की तैयारी करते हैं तो सबसे पहले उनके मन में ये भाव है कि जिस प्रकार परम धाम में युगल स्वरूप है, जैसे छत्रसाल जी ने किया, इस प्रक्रिया की शुरुआत उन्होंने की, तो जैसे परम धाम में युगल स्वरूप है, इसी प्रकार यहाँ भी हमें युगल स्वरूप की आरती उतारनी है। तो पहले बाईजीराज जी आती हैं, बाईजीराज जी को सिंहासन पर बैठने की, श्री जी के साथ बैठने की अर्जी की जाती है। अब कहते हैं कि श्री जी के तखत के पास ही उनके भी तखत, उनके भी बिछौने लगाए जाते हैं। और आने के बाद अब <coughs> सबसे पहले तो बाईजीराज जी आरती करती हैं। वैसे तो सुंदर साथ उनकी आरती करते हैं, पर उनके मन में भी तो भाव है ना कि महामती जी के हृदय में सब विराजमान है, पांचों शक्ति विराजमान है, तो वो अपना भाव व्यक्त करती हैं। पहले स्वयं आरती करती हैं और उसके बाद फिर सुंदर साथ का भाव रखने के लिए परम धाम के भाव से वो श्री जी के बाजू में, श्री जी के बगल में तखत में बैठ जाती हैं और वहाँ अब आरती की तैयारी होती है। सब सुंदर साथ आते हैं। बाईजीराज जी के द्वारा आरती किए जाने के बाद अब सुंदर साथ मिल करके आरती करते हैं। उस आरती का वर्णन श्री लालदास जी ने किया, जिसको हम प्रतिदिन शाम की आरती में कंचन थाल चहुमुखा दीवाला कह करके वर्णित करते हैं। कल की चर्चा में भी मैंने कहा था कि कंचन थाल, परसों की चर्चा में कि कंचन थाल आरती न होकर के आरती की कमेंट्री है कि उस समय आरती कैसी की जाती थी, उसकी शोभा का वर्णन है। आरती तो भिन्न भिन्न होते थे, जैसे आरती अंग चतुर्दश केरी, या जय जय सतगुरु आरती तेरी, या पूर्ण ब्रह्म ब्रह्म से न्यारे, या फिर आरती करू मारा वाला जी ने केरी, ये सब आरती है। शाम की सेवा पूजा में भी आप देखेंगे आरती बहुत सारे हैं, पर हम परंपरागत रूप से केवल कंचन थाल चहुमुखा दीवाला बोलते हैं, जबकि कंचन थाल चहुमुखा दीवाला ये आरती नहीं है, ये बीतक के अष्ट प्रहर की चौपाई है, जिसमें श्री लालदास जी ने वर्णित किया है कि उस समय आरती कैसे कैसे होती थी। तो सबसे पहले कह रहे हैं कंचन थाल चहुमुखा दीवाला, सोने की थाली है। कंचन मतलब सोने की थाली है जिसकी ज्योति, जिसमें दीपक, दीवला मतलब दीपक है, दिए हैं, जिसकी ज्योति चारों तरफ प्रकाशित हो रही है। और सबसे पहले करत आरती जियावर रानी, सबसे पहले बाईजीराज जी ने आरती करी अपने हृदय में आनंद का उल्लास लेकर के। युगल स्वरूप सुंदर सुखदायक श्याम धाम धनिस्वय, जिन महामती जी की आरती की जा रही है उनके हृदय धाम में युगल स्वरूप विराजमान है, जो कि अखंड सुख देने वाले हैं और वह अत्यंत मंगलमयी है। उनकी शोभा कहते हैं, उनकी शोभा का वर्णन करते हुए निरखंता मनमोह, उनको देखते हुए मन मोहित हो जाता है। जब सुंदर साथ आरती करते हैं तो सखियां निरत करे और गावे, सुंदर साथ नृत्य करते हैं, गायन करते हैं, उनके हृदय में अपार आनंद होता है। ताल मृदंग झांझ यंत्र बाजे, सुंदर साथ ताल बजाते हैं, मृदंग बजाते हैं, झांझ इत्यादि विभिन्न प्रकार के बाजे बजाते हैं और यंत्र बजाते हैं। यंत्र किसे कहते हैं? जिन वाद्यों में तार लगा होता है ना, जैसे सितार है, वीणा है, ऐसे बहुत सारे हैं, सैकड़ों होंगे वाद्य यंत्र, मुझे तो इतना सारा नाम भी नहीं पता। तो उन वाद्य यंत्रों को यंत्र कहा जाता है जो तार से बने हुए हैं। तो ऐसे यंत्रों को बजाते हैं और सुंदर साथ श्री प्राणनाथ जी का जयकारा लगाते हैं। बधावे मुक्ताफल सखियां, सुंदर साथ मुक्ताफल कहते हैं मोती को, मोतियों को अर्पित करते हैं, बधाई देते हैं। श्री जियावर श्याम सुहागी राज जी और उनकी जियावर अर्धांगिनी श्यामा जी के चरणों में मोतियों की बधाई देते हैं और तन मन जीव निछावर किन्हो श्री इंद्रावती चरणों लागे। अब यहाँ सुंदर साथ आरती कर रहे हैं श्री जी साहेब की। अब वहाँ इंद्रावती जी की आत्मा भी है, इंद्रावती जी की स्वयं की आत्मा भी ध्यान दृष्टि से युगल स्वरूप की आरती कर रही हैं और कहते हैं कि मैं इंद्रावती की आत्मा युगल स्वरूप के चरणों में अपना प्रणाम करती है। देखिए, एक ही आरती में कौन कौन आरती कर रहा है? बाईजीराज जी भी आरती कर रही हैं, महामती जी के हृदय धाम में विराजमान युगल स्वरूप की। महामती जी जिनमें इंद्र, जो शोभा इंद्रावती जी की है, इंद्रावती जी भी मूल स्वरूप की आरती कर रहे हैं और बाकी सब सुंदर साथ मिल करके श्री जी साहब और बाईजी राज जी की आरती कर रही हैं। तो ये आरती की शोभा है। इस तरह से करते करते आरती समाप्त होती है। सुंदर साथ आ करके अब जयकारा लगाते हैं और कहते हैं, यही अक्षरातीत है, यही है धनी धाम, यही मोहम्मद मेहदी ईसा, यही पूरे मनोरथ काम। जिनकी आरती की गई है यही अक्षरातीत है, यही धाम धनी है, यही आखिरुल इमाम मोहम्मद मेहदी हैं, इन्हीं के अंदर ईसा रूह अल्लाह भी हैं जो सबकी इच्छाओं को पूरी करने वाले हैं। अब क्योंकि पहले दिन की चर्चा से ही जहाँ जहाँ भी अवसर मिला है, हमने प्राणनाथ जी के स्वरूप की पहचान कराने में कोई कसर नहीं रखी है। श्री लालदास जी ने हर प्रसंग में श्री जी को अनेकों बार हक, राज, अक्षरातीत जैसे शब्दों का प्रयोग किया है। तो मुझे लगता है कि सुंदर साथ इस चौपाई को भी गंभीरता से लेंगे और पहचानेंगे कि श्री प्राणनाथ जी कौन है, यही अक्षरातीत है। इस प्रकार अब रात्रि का एक प्रहर भी समाप्त हो जाता है। रात्रि का एक प्रहर मतलब आठ प्रहर में से पांचवा प्रहर समाप्त हो जाता है। पांचवा प्रहर कितने बजे से कितने बजे तक? शाम के छह बजे से रात्रि के नौ बजे तक। अब उसके पश्चात कहते हैं, अब श्री महामती कहे, ए साथ जी भया चर्चा का बखत, अब तुम सुनियो चित दे, लाल आगे आए बैठे इन तखत। महामती श्री लालदास जी कहते हैं कि अब चर्चा का समय हो जाता है। इसमें श्री जी तख्त पे आकर के विराजमान हो जाते हैं और लालदास जी श्री जी के तखत के आगे आकर के विराजमान होते हैं। और अब जो चर्चा होने वाली है उसको आप चित्त दे करके ध्यान पूर्वक सुनिए। <clears throat> बहुत से सुंदर साथ चर्चा करने से पहले इस चौपाई को पढ़ते हैं प्रार्थना के रूप में। कुछ सुंदर साथ वंदो सदगुरु चरण को बोलते हैं, कुछ सुंदर साथ इस चौपाई को पढ़ते हैं।
मुझे भी एक बार किसी सुंदर साथ ने पूछा था, मेरे विचार से 2015 के आसपास, कि सब लोग तो बीतक करने से पहले इस चौपाई को बोला करते हैं, महामती कहे साथ जी भया चर्चा का बखत, आप क्यों नहीं बोलते? तो मैंने कहा देखिए ये तो वैसे तो मेरा अपना विचार है, हो सकता है कि सब लोग जो करते हो वो अपने हिसाब से सही हो, मैं किसी को गलत तो नहीं कहता, पर मुझे ऐसा लगता है कि ये जो चौपाई है श्री जी की चर्चा के समय प्रयुक्त हो रही है, कि चर्चा करने वाले श्री जी हैं और वहाँ ग्रंथ वाचने के लिए जो आ रहे हैं वो श्री लालदास जी हैं। हम उन ब्रह्म मुनियों की चरण धूलि के बराबर भी अभी नहीं हुए हैं। पूरे जीवन भर भी यदि हम इसी सेवा में अपना जीवन लगा देंगे तब भी हम उन ब्रह्म मुनियों जैसी सेवा नहीं कर पाएंगे। तो मैं इस लायक नहीं समझता कि अपनी चर्चा के समय में इस चौपाई का प्रयोग कर सकूं। जो सुंदर साथ करते हो सकता है वो इस चौपाई को किसी दूसरे रूप में लेते हो, पर वैसे चौपाई का जो अर्थ है ये यही है कि श्री जी साहेब चर्चा के लिए अब विराजमान होने वाले हैं और लालदास जी ग्रंथों को वाचने के लिए, कभी वो कुरान पढ़ते हैं श्री जी के आदेश पर, कभी हदीस पढ़ते हैं, कभी यदि वाणी की चर्चा हो रही होगी तो वाणी पढ़ते होंगे। इस तरह से तैयारी होती है। अब कहते हैं, अब कहो प्रहर छठे की, जित चर्चा होत है हक, बैठे सुन्नत जमात, सो खास गिरोह बुजरक। अब सुनने वाली जो ब्रह्म सृष्टियां हैं वो चर्चा में बैठते हैं। कुरान हदीस वाचने के लिए लालदास जी विराजमान हैं और कभी-कभी उसी सेवा को करने के लिए लालदास जी को यदि कोई विशेष सेवा आ पड़ती है तो गोकुलदास जी बैठते हैं। अब श्री जी की चर्चा में सुबह भी एक नाम आया था, किसका? जो एक टक देखते रहते हैं, मुरलीधर जी। शाम की चर्चा में भी उनका नाम आया है कि मुरलीधर सम्मुख बैठत पलक न मारत नैन। एक पल के लिए भी उनकी पलकें नहीं झपकती है, एक टक श्री जी को देखते हैं। अब उस समय चर्चा सुनने के लिए कहते हैं, एक बाजू श्री महाराजा और देवकरण जी साथ, और दुर्ग भान पिछल जाके धनिये पकड़े हाथ। महाराजा छत्रसाल जी चर्चा सुनने के लिए आ रहे हैं। रात के 9 बजे के बाद का अब प्रसंग शुरू हो रहा है, पर वहां भी महाराजा छत्रसाल जी हैं, देवकरण जी हैं, दुर्गभान जी हैं। श्री जी लालदास जी कहते हैं कि धामधनी जिन सुंदर साथ पर मेहर करते हैं केवल वही चर्चा सुनने के लिए बैठ पाते हैं। अब दूसरी तरफ उसी राज परिवार में से और भी सुंदर साथ हैं, किशोरी जी हैं और भी कई सुंदर साथ हैं महिलाओं में से, वो आकर के दूसरी तरफ बैठते हैं और कई सुंदर साथ हैं जो चर्चा सुनने के लिए बैठते हैं। किशोरी सिंह हैं, अमरा अमान राय है, पर्वत सिंह है, नारायण दास है, शक्ति सिंह है, ऐसे बहुत सारे सुंदर साथ हैं जो चर्चा सुनने के लिए बैठते हैं। अब यहाँ एक प्रसंग बहुत सुंदर श्री लालदास जी ने वर्णित किया है। कहते हैं, और साथी केतिक आवे निष्ठाबंद, कोई आवे मर्जाद में, कोई परवाह की सनंद। चर्चा सुनने के लिए जो आते हैं उनमें कुछ सुंदर साथ निष्ठाबद्ध होकर के आते हैं, कुछ आते हैं मर्यादा में और कुछ आते हैं प्रवाह में। सुनने के लिए भी, ये तो आने वालों की बात हो गई, अब आने के बाद सुनने वालों में भी कोई सुनत है पुष्ट में, पुष्ट मतलब दृढ़ होकर के कि मुझे समझना है, मुझे अपना कल्याण करना है, ऐसे पुष्टि भाव से सुनते हैं। कोई मर्यादा का पालन करने के लिए सुनते हैं कि यदि श्री जी पूछ दिए तो इसीलिए भी सुनते हैं। और कोई प्रवाह में सुनते हैं कि चलो इतने सारे लोग जा कर के सुन रहे हैं तो हम भी सुन लेते हैं। हम कई बार ये गलती करते हैं, और ये एक से नहीं लगभग सभी सुंदर साथ से गलती होती है कि जिसने तारतम नहीं लिया है उसको हम कह देते हैं कि वो प्रवाही है। तारतम लेने के बाद भी अपनी आत्मकल्याण के लिए न करके दूसरे की देखा देखी प्रवाह में ही किया जाता है तो वो भी प्रवाही है, क्योंकि प्रवाह जो है वो अवस्था है, प्रवाह कोई नाम नहीं है, कोई पद नहीं है। यदि हमारी अवस्था भी देखा देखी करने की है तो हम भी प्रवाही हैं। और ये न केवल चितवनी के संदर्भ में, ये न केवल चर्चा के संदर्भ में बल्कि चितवनी के संदर्भ में भी ऐसा ही है, सेवा के संदर्भ में भी ऐसा ही है, पढ़ने के संदर्भ में भी ऐसा ही है। यदि हम चितवनी भी इस हिसाब से करते हैं कि सुबह सुबह स्वामी जी को प्रणाम करने के लिए गए, स्वामी जी ने पूछ लिया कि चितवनी किए, तो क्या जवाब देंगे, तो वो मर्यादा है। और हमने देखा कि दस लोग बैठे हुए हैं तो हम सोचते हैं कि अच्छा इतने सारे लोग बैठे रहे, चलो हम भी बैठ जाते हैं, तो ये प्रवाह है देखा देखी करने की। हाँ, कई बार ऐसा हो सकता है कि देखा देखी करते करते सच में आदत लग जाए, आनंद आए और दिल से करने लगे, उसका भी लाभ तो है, पर यदि शुरुआत में ही स्वरूप की पहचान करके भावपूर्ण रूप से करें तो लाभ हम और शीघ्रता से प्राप्त कर पाएंगे। अब सुनने वाले हो गए, उसके बाद उसी चर्चा को ग्रहण करने वाले भी अलग-अलग तरह के लोग हैं। तो श्री जी अब चर्चा करते हैं, कहते हैं यूं एक एक के तीन तीन, तीन तीनों के नौ, फिर बांटे तीन बेर सत्ताईस कहो। देखिए अब यहाँ श्रोताओं के अलग-अलग भेद हैं। नौ प्रकार के भेद कैसे होते हैं? देखिए, पुष्टि प्रवाह और मर्यादा ये प्रवृत्ति है सुनने वाले की।
और उसको आत्मसात करने वाली जो क्रिया होती है वो भी तीन होती है, श्रवण, मनन और निदिध्यासन। श्रवण मतलब सुनना, मनन मतलब मनन करना अथवा अंदर ही अंदर विचार करना, और निदिध्यासन मतलब उसको आचरण में लाना। और उसको ग्रहण करने वाले लोग भी तीन गुणों के होते हैं, सत्व, रज और तम गुणी। इस प्रकार से सत्ताईस भेद होते हैं। और क्या कहते हैं कि फेर के बांटे तीन बेर ताके इक्यासी भय पख। ठीक है, उसको भी यदि तीन तीन भेद में बांट दिया जाए तो सत्ताईस तिया इक्यासी पक्ष हो जाते हैं। इसी को श्रवण, मनन, निधिध्यासन इत्यादि को ही अलग अलग रूपों में रूपांतरित करके नवधा भक्ति के रूप में दर्शाया है। नवधा भक्ति में भी तो यही आते हैं ना, श्रवण, मनन, कीर्तन, अर्चना, वंदना, दास्य, साख्य, आत्मनिवेदन इत्यादि। तो ये नवधा भक्ति है, इसको तीन प्रकार से लोग ग्रहण करते हैं और तीन ही गुणों के लोग ग्रहण करते हैं, तो इक्यासी पक्ष हो जाते हैं। और उसके अलावा बयासी पक्ष जो है वो वल्लभाचार्य जी का है, तिरासीवां पक्ष कबीर जी का है। और कहते हैं और पच्चीस पक्ष ब्रह्म सृष्टि के कहें उन ऊपर अलग। जो पच्चीस पक्ष हैं वे ब्रह्म सृष्टियों के हैं, जो तिरासी पक्ष से भी ऊपर हैं। तो जब श्री जी चर्चा कर रहे हैं तो उन पच्चीस पक्षों का भी वर्णन करते हैं। जैसे सुबह की चर्चा में अलग-अलग विषय थे, उसी तरह से शाम की चर्चा में भी अलग-अलग विषय रहते हैं। परमधाम के कभी रंग महल का वर्णन करते हैं, कभी सात घाटों का वर्णन करते हैं। केल, लिवोई, अनार, अमृत, जाम्बू, नारंगी, वट, जो सात वन हैं यमुना जी में, उन सातों वनों के सामने सात घाट हैं, उनका वर्णन करते हैं। यमुना जी के दो पुलों का केल और वट का वर्णन करते हैं। रंग महल की दसों भोम, दस भोम मतलब वैसे तो नौ भोम है, पर चांदनी चौक से देखने पर क्योंकि एक भोम ऊंचा चबूतरा है, उस हिसाब से दस भोम की ऊंचाई दिखाई पड़ती है, तो उनकी शोभा का वर्णन करते हैं। क्योंकि शोभा तो उस चबूतरे की भी है ना, उसमें किस तरह से आकृतियां, बेल बूटे बने हुए हैं। केवल बेल बूटे ही नहीं, वहाँ पर बहुत सारे पशुओं की आकृति बनी हुई है जो कि चेतन है। किस तरह से प्रथम भोम में मूल मिलावे की शोभा है, मूल मिलावे में किस तरह से ब्रह्म सृष्टियाँ विराजमान है, किस प्रकार चौसठ थंब के तीन हार हैं, ये सारा वर्णन मैं बहुत अधिक व्याख्या इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि पहली बात तो ये है कि हम लाख कोशिश कर लें फिर भी श्री जी जैसी चर्चा करते थे हम तो कर नहीं पाएंगे। और दूसरी बात, जो चर्चा श्री जी करते थे सांकेतिक रूप में यहाँ बताया ही गया है, मैं केवल संकेतों में ही उसका वर्णन कर रहा हूँ। तो कैसे प्रथम भौम में मूल मिलावे की शोभा है, दूसरी भौम में भूल भुलवनी की शोभा है, अथवा खड़ोकली की भी शोभा उसी में आ जाती है। किस तरह से तीसरी भौम में पड़साल और दूसरे मंदिरों की शोभा है, पड़साल के अन्य मंदिरों की जहाँ पर राज्य आराम करते हैं। किस प्रकार चौथी भौम में नृत्य की हवेली की शोभा है, पांचवी भौम में रंगपुरा वाली मंदिर जिसमें प्रत्येक ब्रह्मात्मा के लिए अलग-अलग मंदिर हैं जिसमें अलग-अलग रूप, अलग-अलग स्वरूप धारण करके राज्य ब्रह्मात्माओं के साथ में प्रेमानंद की लीला करते हैं। किस तरह से छठी भौम में सुखपाल और तख्तरवे की शोभा है, कैसे सातवीं भौम और आठवीं भौम में क्रमशः दो ताली और चार ताली के हिंडोले हैं, कैसे नौवीं भौम में दूरदर्शिका है जहां पर बैठ करके राज्य क्या कराते हैं, पूरे परम धाम की सैर रंग महल में बैठे बैठे कराते हैं नजरों से। नजरों सब आवत है इन ऊपर की बैठक। वहां बैठे बैठे हर दिशा के सामने खड़े होकर के, जैसे पूर्व दिशा की तरफ खड़े हो गए तो वहां जो जो भी शोभा आती है, रंगमहल की बिल्कुल नजदीकी परिक्रमा से लेकर के सातों परिक्रमा में जो जो भी आते हैं, इसी तरह से पश्चिम, उत्तर, दक्षिण चारों दिशाओं को दिखाते हैं। तो श्री जी चर्चा में ही यहाँ बैठे बैठे उन सब का वर्णन करते हैं। इसी तरह से ये तो शोभा हो गई, साथ में लीला का भी वर्णन सुनाते हैं कि वहाँ पर क्या-क्या लीला होती थी, और उसी लीला की बात करते करते फिर ये भी बताते हैं कि वहाँ इस प्रकार की प्रेम की लीला थी, और उसी प्रेम की लीला में एक दिन तुम्हारे मन में आया कि तब रूहों के दिल उपजा हम खेल देखें भगवान। किसका खेल देखें? भगवान जी का। भगवान जी मतलब अक्षर ब्रह्म है ना, भगवान जी खेला तो बाल चरित्र है ना, तो अक्षर ब्रह्म की लीला को देखें। कहते हैं बहुत बरजिया इनको फेर फेर तीन बेर, बहुत चाह जब देखिया उतारी बीच अंधेर। श्री जी कह रहे हैं उत्तम पुरुष में कि मैंने तुम्हें तीन बार मना किया, तीनों बार तुम नहीं मानी तो मुझे उतारना पड़ा। पहले ब्रज में आए, फिर ब्रज की लीला का वर्णन कर रहे हैं, क्योंकि एक दिन की बात नहीं है ना। आज चर्चा करते जाएंगे, जहां तक पहुंचेगा पहुंचाएंगे और फिर आराम करेंगे। सुंदर साथ के हिसाब से वाणी चर्चा बंद कर देंगे, वाणी गायन सुनेंगे, अगले दिन उसी प्रसंग को निरंतर करेंगे किसी एक विषय पर छोड़ करके। तो ब्रज लीला का वर्णन सुनाते हैं, कभी रास लीला का वर्णन सुनाते हैं, कभी मोहम्मद साहब की लीला का वर्णन सुनाते हैं, कभी मोहम्मद की तीनों सूरतों का वर्णन सुनाते हैं। इस तरह से वर्णन करते करते दिन बीतते जाते हैं और चर्चा के क्रम में रात्रि का छठा प्रहर भी समाप्त हो जाता है। छठा प्रहर समाप्त होने का तात्पर्य क्या हुआ? रात के बारह बज गए हैं, नौ से बारह तक चर्चा। देखिए नौ बजे चर्चा शुरू हो जाती है, बारह बजे खत्म नहीं होती है, बारह बजे तक तो चर्चा चलती ही चलती है। कभी कभी ऐसा हुआ होगा कि छठे प्रहर में चर्चा समाप्त हुई हो, अन्यथा सातवें प्रहर में भी लगभग लगभग डेढ़ घंटे तक, तीन में से लगभग डेढ़ दो घंटे तक चर्चा निरंतर करते हैं। क्योंकि सुनाने वाले जब सुना रहे हैं, सुनने वाले सोचते हैं क्योंकि माया का तो कोई काम नहीं है। जैसे मान लीजिए कि आप सब सुंदर साथ को भी यदि मन में चिंता ना हो कि हमें घर में जाकर के ये करना है, वो करना है, भोजन बनाना है, बच्चे आने वाले हैं या फिर कोई मेहमान आने वाले हैं, या फिर किसी के घर में भैंस बध रही है, किसी के घर में जानवर बध रहे हैं, ये सारी चिंता ही ना हो, तब तो इस चर्चा को पाँच बजे की जगह पर छः बजे तक भी चलाया जाए, किसी को कोई परेशानी नहीं होगी। ज़्यादा से ज़्यादा पैर और कमर में दर्द होगा, थोड़ा बहुत खींचेंगे, लेकिन यदि आनंद आ रहा होगा तो बैठेंगे, नहीं आ रहा होगा तो अलग बात है। इसी तरह वहाँ भी सुंदर साथ को किसी को ये चिंता नहीं है अब, क्योंकि माया को तो पहले ही छोड़ करके आ चुके हैं, यहाँ कोई लौकिक जिम्मेदारी नहीं है। और एक ऐसा स्थान है जहाँ पर सब सुंदर साथ बैठे हुए, किसी को किसी प्रकार की समस्या नहीं है, किसी प्रकार का संशय भी नहीं है, तो सुंदर साथ बैठ करके अब चर्चा लगातार ही सुन रहे हैं। रात के दो प्रहर समाप्त हो गए, दिन के चार प्रहर समाप्त हो गए, अब सातवां प्रहर शुरू हो रहा है जिसका वर्णन यहाँ पर कर रहे हैं। अब श्री जी की चर्चा तो चल ही रही है, उधर श्री जी के बिस्तर को, उनकी सैया को व्यवस्थित करने के लिए गद्दा, तकिया इत्यादि लगाने के लिए नारायण दास जी, द्वारिका दास जी, गंगा दास जी और परमानंद जी, ये चार सुंदर साथ हैं जो श्री जी का बिस्तर तैयार करने लगते हैं। अब वही बिस्तर है जो कल की पहले प्रहर की चर्चा में हमने सुना, पचरंगी पाटी भरी अत नरम खुशबू है, वही वाली सैया है जिसमें श्री जी पहले प्रहर में होते हैं, क्योंकि रात्रि के अंतिम प्रहर में जिसमें बैठे होंगे सुबह के पहले प्रहर में वही होंगे। तो उसी की शोभा का वर्णन यहाँ पुनः कर रहे हैं, क्योंकि कल की चर्चा में हम वर्णन सुन चुके हैं, इसलिए अब दोबारा मैं वर्णन नहीं कर रहा हूँ। अब वर्णन विस्तर तैयार करने के पश्चात अब आकर के श्री जी से अर्जी करते हैं वल्लभ दास जी की, श्री जी साहब आप इस बात का ध्यान रखिए कि आपके विश्राम का समय हो गया है, समय भया पौढ़न का राज पधारो इस ठाम। अब आपके पौढ़ने का समय हो गया है, कृपया आप आइए और अपने बिस्तर पर लेट जाइए अथवा आराम कर लीजिए। लेकिन कहते हैं चर्चा में चित्त रहे स्वाद धाम वर्णन, सब श्रवणा देत स्नेह सो खास गिरो सैयन। अब श्री जी का मन भी सुंदर साथ की एकाग्रता को देख करके चर्चा में लगा हुआ है, इसीलिए श्री जी निरंतर चर्चा करते ही जा रहे हैं। सुंदर साथ आकर के आग्रह करते हैं, सुन लिया, एक बार देख लिया और फिर चर्चा जारी करते हैं। इसी चर्चा के बीच में कभी किसी के मन में सवाल भी होता है तो कहते हैं सवाल करे कोई बीच में ताको दे उत्तर, फिर चर्चा तीन पर होते है, रस घटे न क्यों ये कर। अब कोई सुंदर साथ प्रश्न पूछते हैं तो श्री जी उसका उत्तर देते हैं और उसी प्रश्न के उत्तर में आगे अगली चर्चा शुरू होती है, उसी विषय को श्री जी स्पष्ट करते हैं और इस प्रकार कभी भी चर्चा का आनंद कम ही नहीं होता। फिर इस बीच में कभी लालदास जी आकर के कोई नई आयत लेकर के आते हैं कि श्री जी साहब आज एक ऐसी आयत मिली है जिसमें कोई विशेष बात बताई गई है, तो फिर श्री जी उस पर चर्चा करते हैं। फिर कभी जयंती दास जी आते हैं, कभी गोकुल दास जी आते हैं, जिन जिन को जो कुछ भी नई बातें मिलती है सुंदर साथ को सुनाने के लिए वो आकर के श्री जी को देते हैं और श्री जी उसका वर्णन करते हैं। अलग अलग दिन कहते हैं यों करते आधी पर घड़ी दोए चार व्यतीत। अब इस तरह चर्चा जारी है और दो चार घड़ी बीत जाते हैं, मतलब कभी पौने घंटा हो गया, कभी डेढ़ घंटा हो गया, इस तरह से चर्चा करते करते रात के लगभग डेढ़ बजे का समय होता है। अब ये सातवां प्रहर है। उस सातवें प्रहर में भी क्या कह रहे हैं, जब महाराजा हो वहीं देवे चर्चा में श्रवण। अभी भी महाराज जी चर्चा सुन रहे हैं। अब ये प्रतिदिन नहीं है, हर दिन ये दिनचर्या नहीं है छत्रसाल जी की, पर यह है कि जब भी अवसर मिलता है वो किसी भी प्रहर में आ जाते हैं और जिस समय महाराजा छत्रसाल जी बैठ करके श्री जी की चर्चा सुनते हैं तो कहते हैं कोई न बोले इन समय साथ चर्चा के अधीन। कोई भी सुंदर साथ बोलता नहीं है क्योंकि सब सुंदर साथ श्री जी की चर्चा में इतना डूब गए हैं।
अब बाईजीराज जी भी चर्चा में बैठी होती हैं और बाईजीराज जी बीच में लालदास जी, गोकुल दास जी जो बीच बीच में हदीस इत्यादि लेके आते हैं, उनको संकेत करती हैं कि अब समय हो गया है, थोड़ा तो आराम भी दे, दे दो, क्योंकि इतने समय से चर्चा कर रहे हैं, उनको आराम देना भी आवश्यक है। तब आकर के उनसे अर्जी की जाती है। अब श्री जी ने देखा कि बार बार सुंदर साथ अर्जी कर रहा है, प्रार्थना कर रहा है, तो श्री जी क्या कहते हैं कि ठीक है, अब मैं चर्चा बंद कर रहा हूं, तुम सूरत राखो धाम में श्री राज पौड़ने की ठोर। अब आप सब अपनी सुरता कहाँ लेके जाइए? जहां राजजी पौड़ते हैं परम धाम में। कहाँ पौड़ते हैं? रंग प्रवाली मंदिर में। तो रंग प्रवाली मंदिर में आप सब अपनी अपनी सुरता लेकर के जाइए और श्री जी अब उस रंग प्रवाली मंदिर में होने वाली प्रेम आनंद का वर्णन करते हैं। अब यहाँ ये भी चितवनी ही तो है, शाम को भी चितवनी हुई, रात्रि को भी चितवनी हुई और सुबह भी, कम से कम दो बार तो वहाँ चितवनी होती ही है। और उस समय श्री जी सब सुंदर साथ का ध्यान रंग, रंग प्रवाली मंदिर में करा करके कहते हैं, स्वरूप वर्णन स्नेह सो करत साथ पर प्यार। सुंदर साथ को सुंदर साथ पर प्रेम प्रकट करते हुए श्री जी साहेब राज्य की शोभा का, युगल स्वरूप की शोभा श्रृंगार का वर्णन करके सुनाते हैं। उसके पश्चात वल्लभ दास जी आते हैं। वल्लभ दास जी आकर के श्री जी से अर्जी करते हैं कि श्री जी साहेब, आप मुझे परम धाम की वृत्त वर्णन करने की अनुमति दीजिए। अब श्री जी स्वीकृति देते हैं तो वल्लभ दास जी मध्य रात्रि का स्वरूप सुनाते हैं। मध्य रात्रि में राज्य का स्वरूप क्या होता है, श्रृंगार क्या होते हैं। और उसके बाद श्री जी वहाँ से उठते हैं और माणिक दास जी के घर में देह क्रिया के लिए जाते हैं, नित्य क्रिया से निवृत्त होने के लिए। अब उसमें एक तरफ लाल दास जी हैं, लच्छी दास जी हैं, जो हाथ पकड़ करके श्री जी को दोनों तरफ से हाथ पकड़ करके उठाते हैं। अब वहाँ रात के सातवें प्रहर का समय चल रहा है, लगभग डेढ़ दो बजे का समय। उस समय भी सुंदर साथ के मन में ये भाव है कि पावड़ा बिछाना है। वहां भी पावड़ा बिछाने के लिए सुंदर साथ तैयार हैं। अब हिम्मत सिंह जी हैं जो श्री जी के लिए पावड़ा बिछाते हैं, जिस पर श्री जी बड़े आनंद भरे चाल से चलते हुए माणिक भाई जी के घर में जाते हैं। अब वहाँ बाईजीराज जी भी साथ में हैं, गौर बाई जी बाईजीराज जी को वहाँ बैठाती हैं। और अब वहाँ श्री जी नित्य क्रिया से निवृत्त होते हैं और रात्रि के डेढ़ दो बजे के आसपास क्या करते हैं, क्योंकि पाँच हजार की जमात है, कहते हैं कि एक प्लास्टिक के टोकरे में कुछ बर्तन रखे जाएं तो वो बर्तन भी आपस में बजते हैं ना। पाँच हजार की जमात में कहीं ना कहीं किसी न किसी का छोटा थोड़ा मोड़ा छोटा मोटा झगड़ा या फिर छोटा मोटा विवाद होना तो स्वाभाविक ही है। तो श्री जी के पास यदि किसी दिन ऐसे कोई मुकदमे आते हैं तो वहाँ कहते हैं हंसते उत्तर देते हैं, कोई न्याय चुकावे इत। श्री जी किसी के बीच में विवाद हुआ होता है तो उसका समाधान करते हैं, फिर वहाँ से अपनी सैया पर आकर के विराजमान होते हैं। अब सैया में विराजमान होने से पहले यदि सर्दी की ऋतु है तो सुंदर साथ बिहारी दास जी श्री जी के बिस्तर को अंगीठी से गर्म करने की सेवा करते हैं। अब उधर मुरलीधर मुरलीधर जी श्री जी से विदा लेते हैं और भी सुंदर साथ हैं जो श्री जी से विदा लेकर के जाते हैं। श्री जी अपने पलंग पर पौड़े हुए हैं। अब गाने वाले सुंदर साथ आते हैं जिनमें शेख बदल प्रमुख हैं। शेख बदल जी आकर के विभिन्न प्रकार की साखियों का गायन करने लगते हैं, कभी वाणी का गायन करते हैं। इसी तरह से बहुत सारे सुंदर साथ हैं जो अपनी अपनी बारी के हिसाब से गायन करते हैं और कुछ सुंदर साथ पास में जो माणिक जी का घर है वहाँ बैठ करके श्री जी की जो चर्चा की गई है उस चर्चा को दोहराते हैं, जिसको चर्चा की अर्चा कहा गया है। उधर वाणी गायन चल रहा है, श्री जी लेटे हुए हैं, माणिक दास जी के घर के पास में मुरलीधर जी, जयंती भाई ये सब विराजमान होते हैं। कभी जयंती काका की कोठरी में विराजमान होते हैं। श्री जी साहब की के बिस्तर के पास में बाईजीराज जी का बिस्तर लगता है, वो वहाँ पर लेटती हैं। अब रात्रि का सातवां प्रहर है, उसमें भी वाणी गायन सुंदर साथ कर रहे हैं, श्री जी वाणी गायन सुन रहे हैं, बाईजीराज जी भी पास में हैं और उधर जयंती काका की कोठरी में सुंदर साथ आपस में बैठ करके श्री जी की चर्चा को दोहरा रहे हैं। अभी भी वाणी जो है वो बंद नहीं हुई है। इस प्रकार अब श्री जी कभी कभी सुंदर साथ को बुला करके पूछते हैं कि अभी भी कौन वाणी की चर्चा कर रहा है, कौन ऐसा सुंदर साथ है जिसके हृदय में इतनी लगन है, इतनी निष्ठा है। ऐसे ऐसे करके सुंदर साथ को बुलाते हैं, कई बार पूछवाते हैं कि कितने सुंदर साथ हैं। कहते हैं कबू दस, कबू बीस, तीस, चालीस, पचास, कबू साठ, सत्तर, अस्सी, ए धाम धनी की आस। इस तरह से कभी दस की संख्या होती है, कभी साठ, सत्तर, अस्सी और आखिर में सौ तक की संख्या पहुंचती है। श्री जी प्रसन्न होकर के कभी अपनी माला दे देते हैं उपहार स्वरूप, कभी कुछ दे देते हैं। इस प्रकार सातवां जो प्रहर है समाप्त हो जाता है। कहते हैं श्री महामती कहे, ए मोमिनो, ए सातवें प्रहर की बीतक, अब कहूँ पहर आठवां, ताकि सुनो सिफत। अब आगे कल क्योंकि समाप्ति पूजन है, हम आठवें प्रहर की चर्चा और छत्तीस कारखाने मतलब छत्तीस विभाग बनाए हुए हैं मैनेजमेंट के हिसाब से, वो किस तरह से अपना अपना कार्य करते हैं, इनको सुन करके फिर पूर्णाहुति का कार्यक्रम को आगे बढ़ाएंगे। अभी के लिए समय पूरा होता है, चौपाई दोहराइए।
श्री महामत कहे ए मोमिनो, ए सातवें पहर की बीतक, अब कहूँ पहर आठवां, ताकि सुनो सिफत, ताकि सुनो सिफत। बोलो श्री प्राणनाथ, बोलो श्री सदगुरु महाराज। प्रणाम।